हेलो फ्रेंड्स और वेल्कम बैक टू कोडब तुरो चेंदन और वेल्कम बैक टू पाइथन मास्टर ग्लास सीरीज तो आज के इस वीडियो में और इस लेक्चर नमबर नाइन में मैं आपको एक्सप्रेंग करने वाला हूँ पाइथन के बुलियान कंसेप्स को यह हमारा र पहले और इंप्लेमेंट करने के पहले किसी भी कंसेप्स को हमें समझना बहुत ज़रूरी होता है इस वीडियो में मैं आपको इन देप्स में पाइथन के बुलियान कंसेप्स को एक्सपेंड करूँगा तो कौन-कौन से टॉपिक मैं आपको इस वीडियो में कवर करके दूँगा तो फर्स्ट है बुलियन का ओवर्वी बुलियोन क्या होता है उसके कौन-कौन से वैल्यू को इस्टोर करता है वह एक्सपेंड करने वाला हूँ फिर अंडरस्टैनिंग बुलियन फंक्शन तो कि कुछ फंक्शन भी होते हैं जिससे हमें समझना बहुत जरूरी होता है देन कंसेप्स ऑफ फाल्सी और टूथी क्या होता है यह चीज़े में आपको एक्सपेंग करोंगा लाओ तो कुछ इस तरीके से हमारा यह वीडियो आगे बनने वाला है तो पहला कंसेप्स है हमारा बुलियन का ओवर्वेयू। in programming we often want to check if a condition is true or false यह जानल की in a programming we often want to check if a condition is true or not and perform some extra days on results यह जानल की हमारे पास जबी भी बुलियन दा टाइस्ट का यूज करेंगे बुलियन जो है बैसिकली एक डिटा टाइप है पाईटन प्रॉग्मिगवेज के अंतर इसका यूज कभी होता है किसी कंडिशन से बैसे पे जहां से सुनिए किसी कंडिशन के बैसे पे अगर हमें कुछ एक्शन परफॉर्म करना है क्या करना है कुछ एक्शन परफॉर्म करना है स्पोज यह एक्शन वन है और यह क्या है एक्शन टू है तो किसी एक्शन के बैसे Suppose true और यह false So, boolean में total 2 value को हम लोग store करते हैं एक true होता है और एक false होता है तो किसी भी conditions का output अगर true होता है तो हम लोग action number 1 परफॉर्म करेंगे for example और किसी भी conditions का अगर output अगर false होता है तो हम लोग action number 2 परफॉर्म करेंगे So basically, conditions के basis पर किसी results को execute करना किसी method के execute और किसी functions को perform करना उस time पर हम लोग जूज करते हैं boolean data type का To represent true and false, python provides you with the boolean data types The boolean value has a technical name as bull So, हम लोग जो boolean को represent करते हैं और जो call करते हैं, हम लोग उसको बोलते हैं boolean के साब से, ठीक है उसको technical language में कहा बोलते हैं, boolean और वैसे का बोलेंगा, अब लोग, boolean The boolean data type has two value true and false, so boolean केतने value को show करता है एक तो true value को show करता है और दूसरा होता है false value see true और false और यहाँ पर ध्यान दीजिए true जो है, वो capital T से start होता है और false जो है, वो capital F से start होता है बाके सारे parameter language में true जो है, वो small t से होता है कुछ इस तरके से true और false जो है, वो कुछ small f से होता है तो बाट, python के अंदा हम लोग जो true और false को दीजिए वो starting with capital letter note that boolean value true and false start with capital letter T and F जो कि मैंने आपका अलड़ी explain कर दिया है for example, यहाँ पर देखिए first, हमारा condition से compare to numbers so, boolean का use, हम लोग numbers को भी compare करने के लिए कर सकते हैं और boolean का use, हम लोग string को भी compare करने के लिए कर सकते हैं जो कि, दो string जो है वो एक दुसिती बड़ा है या छोटा है या equal है, वो चीज़े निकालने के लिए भी हम लोग कर सकते हैं for example, यहाँ पर क्या है 45 यहाँ पर क्या है 23 45 is greater than 23 यह हमारा true है कि false इसका output हमें क्या आएगा true because 45 is greater than 23 अभी second में देखिए 12 है और यहाँ पर 10 है तो यह का भूला है कि 12 is less than 10 यह false है तो हमारा output भी कहानना चाहिए false with capital M अभी हम लोग string को compare करते है string को compare करने के लिए suppose मैं लिखता हूँ a, b, c, d, e, f so a जो है smaller than b रहेगा b जो है smaller than c रहेगा कुछ इस तरह कि left to right पर जाएगे तो left वाला number हमेंसा छोटा होता है उससे left वाला collector भी हमेंसा right वाले collector से छोटा होता है जैसे यहाँ पर a पकरेंगे और z पकरेंगे तो a पहले आता है z बाद में आता है तो z बड़ा हो ना तो यहाँ पर z को में क्या कर रहा हूँ छोड़ा दिखा रहा हूँ तो यहाँ पर आपकोड भी कहाना चाहिए तो यह correct है यहाँ पर देखिए a जो है और z है और यहाँ पर कहा है छोटे का साय है तो a छोटा है z से correct क्योंकि a पहले आता है और z बाद में आता है तो यह हमारा हो गया true conditions तो इस तरीके से बुलियली का overview का कुछ concepts था I hope आप काफी अच्छा लगा रहेगा next concept जो है हमारा understanding boolean function boolean function क्या होता है to find out value is true or false we use boolean function ऐसे length calculate करने के लिए हम क्या यूज करते है length function का string length function का वो ऐसे boolean calculate करने के लिए हम लोग और उसके results को calculate करने के लिए हम लोग boolean function का use करते हैं और boolean function हमें return कहा रहेगा true or false for example यहाँ पर दिखी boolean of characters so boolean of anything which is present is considered as true and boolean of anything which is not present is considered as false ठीक है याद रखी boolean of empty string is false or boolean of one is true boolean of zero is false because zero को हम लोग अपने machine language में उसको false consider करते हैं correct और one को हम लोग true consider करते हैं तो अगर हम लोग one pass करेंगे boolean function को तो हमें return करेंगा true and जब हम लोग zero pass करेंगी तो return करेंगा हमें false तो same functionality इधर भी apply होता है अभी boolean of 100 boolean of any number other than zero is considered as true तो यह हो गया हमारा boolean function का overview and देखते हैं अभी हमें लोग false है और truth ही concepts क्या होता है when a value evaluates to true it is truth ही and if a value evaluates to false it is false ही simple सा statement परके हमें समय में आग लिया और किसी results का अगर output true आता है तो उसको लोग बोलेंगे truth ही और किसी results का output अगर false है उसको लोग बोलेंगे false ही पस simple सा concepts ही यहां पर and the following is a false value in python है कि हमें false कभी कभी return होगा boolean function हमें किस time पर false turn करेगा अभी किस किस चीज को हम लोग python के अंदर false ही बोलते है for example a number 0 0 का consider क्या रहता है an empty string यानि no text in between मतलब इसका मतलब यह होता है कि यह आपे ना दिहाने के लिशिप किया है यानि कि text है इसकी बीच में कोई भी text नहीं आपे empty string नहीं मतलब कोई भी text नहीं है false हुआ false का return भी कहता है false ही आता है नहीं है यह सारे चीज़े future वाले वीडियो में explain करने वाला ठीक है इसका एक dedicated वीडियो लेगा आपके लिए और काफी अच्छा concept से वीडियो के समझने के लिए यह मतलब होता ने collection जो बोलते हैं वह है अपना तो काफी अच्छा concept से मैं आपको future वाले वीडियो में आपको अच्छे से explain कर दूँगा तो इस सारे concept को समझने के लिए हमने overall क्या सिखा तो इस समझने का correction से तो python boolean data type has two value true and false second point सिखे हम लोगे use the boolean function to test if a value is true or false फिर हमने सिखा कि false ही क्या होता है और truth ही क्या होता है और truth ही क्या होगा other than this value are called as truth ही simply truth ही value are the value that are not false ही simple सा concept समझने में भी कोई दिकत नहीं है सो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जिरू लाइक कर देजिए और चैनलों को subscribe करके जितना उसके उतना support दिखाएए दोस्तों का सेर किजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी पार्ट का हम लोग practical implementation करेंगे और चीजों को अच्छे से समझ लेंगे तो till then take care and bye bye जैहें